हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फास्ट information में। बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से सभी जिलों में अभी ANM GNM की नियुक्तियां किए जा रहे हैं। इनके लिए अब इंटरव्यू का डेट रिलीज कर दिया गया और हर एक ज़िले में अलग-अलग डेट में इंटरव्यू लिया जा रहा है। तो जो कैंडिडेट ANM या GNM की पद पर बहाली होना चाहते हैं, नौकरी पाना चाहते हैं, वो इस वीडियो को देखिए और वहां पर इंटरव्यू देने के लिए जाइए। तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपको हम क्लियर बता दूं कि सैलरी कितने मिलने वाला है, साथ ही डॉक्यूमेंट कौन सा ले जाना है इंटरव्यू के लिए और इंटरव्यू जिला में कहां पर जाना है देने के लिए, सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों बता दूं, अभी कोविड-19 का समय चल रहा है। इसी कोविड-19 को रोकथाम के लिए, आ, उसको बंद करने के लिए, रोकने के लिए बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग की तरफ से रिक्तियां को पूरा किया जा रहा है। चलिए डिटेल्स में दिखाते हैं। ये जो नोटिस आया सहरसा सदर अस्पताल सहरसा कार्यालय असैनिक शल्य चिकित्सक यानी कि सदर अस्पताल के तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सहरसा हॉस्पिटल में आपकी नियुक्तियां के लिए वैकेंसी निकाला गया है। आगे हम आपको बता दूं, प्रधान सचिव स्वास्थ्य विभाग बिहार पटना के पत्रांक संख्या इतना के अनुसार विशेष परिस्थिति में कोविड-19 संक्रमण को रोकथाम और बचाव के लिए आवश्यक मानव बल की आपदा प्रबंधन नियम 2005 के अंतर्गत निम्न संविदा पद पर अगले तीन महीने की आवश्यकता है। चयनित कैंडिडेटों के योगदान की तिथि से अगले तीन माह तक स्वास्थ्य विभाग सहरसा जिला अंतर्गत कार्य करने हेतु चयन किया जाएगा। यह व्यवस्था बिल्कुल ही अस्थायी है, इसके आधार पर नियमित नियुक्ति का दावा नहीं करेंगे। यानी कि आप लगभग समझ गए होंगे, ये जो है आपको अगले तीन महीने के लिए स्वास्थ्य विभाग बिहार सरकार के नियमानुसार बहाली किए जा रहे हैं, जो कि पूर्ण रूप से आपको अस्थायी नियुक्ति होगी। लेकिन इसको आगे बढ़ाया जाएगा या नहीं, इसके लिए अभी आप टेंशन नहीं लें, क्योंकि ये अगले तीन महीने के लिए हैं। हो सकता है अगले छः महीने के लिए रखा जा सकता है, लेकिन ये सारी बातें डिपार्टमेंट पर डिपेंड पड़ती है। फिलहाल ये वैकेंसी तीन महीने के लिए हैं। अब आगे हम बताते हैं कि रिक्वायरमेंट किसका है। तो पद का नाम आपको हम बता दूं, ANM की बहाली किया जाना है। ANM यहाँ पर देख सकते हैं, ANM की नियुक्तियाँ की जानी है। इसके लिए आपको टोटल सीट की बात करें तो सड़सठ वैकेंसीज है। साथ ही दोस्तों इसके लिए क्वालिफिकेशन तो सरकारी नर्सिंग संस्थान से मान्यता प्राप्त संस्थान से ANM की डिग्री लेनी होनी चाहिए। दूसरी बात, बिहार नर्सिंग काउंसिल से निबंधन होना चाहिए। यानी कि आप कहीं से भी या प्राइवेट से हो या गवर्नमेंट से ANM की प्रशिक्षण अगर आप लिए, ANM की डिग्री लिए हैं, और दूसरी बात बिहार राज्य सरकार के काउंसिल में ANM का आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है, निबंधन हुआ है, तो फिर आप इन सड़सठ पदों के लिए इंटरव्यू दे सकते हैं। कार्य का क्या कारण है, जिला अंतर्गत स्वास्थ्य संस्थानों में कार्य लिया जाएगा, यानी कि जिला के अंतर्गत जितने भी हॉस्पिटल हैं किसी भी हॉस्पिटल में आपकी पोस्टिंग हो सकती है। वेतन की बात करें, मानदेय राशि की बात करें तो राज्य स्वास्थ्य समिति, जिला स्वास्थ्य समिति सहरसा के द्वारा निर्धारित मासिक वेतन आपको दिया जाएगा, जो बिहार सरकार के अनुसार आपको वेतन तय होगा, जिला समिति के सहरसा के माध्यम से तय होगा, वही वेतन आपको मिलने वाला है।
आगे दोस्तों एक और पोस्ट है ए ग्रेड नर्स की, जो कि B C B S C nursing कहा जाता है, उसके लिए पाँच पोस्ट है। उसके लिए भी वही बात होना चाहिए, आपको सरकारी संस्थान से आप बीएससी नर्सिंग की प्रशिक्षण लिए हो, बीएससी नर्सिंग ग्रेड ए की नर्स की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही बिहार नर्सिंग काउंसिल बोर्ड में आपका रजिस्ट्रेशन निबंधन होना चाहिए, फिर आप इन पदों के लिए अप्लीकेबल हैं, इंटरव्यू दे सकते हैं इन पांच पदों के लिए। वही बात है राज्य स्वास्थ्य समिति और जिला स्वास्थ्य समिति सहरसा के माध्यम से जो निर्धारित वेतन होगा वही आपको मिलेगा। अब आपको दोस्तों हम आपको बता दूं कि इंटरव्यू कब होना है। इंटरव्यू देख लीजिए, BSc nursing grade A nurse के लिए इंटरव्यू देना है तो आप सत्ताईस पाँच दो हज़ार इक्कीस को ग्यारह बजे दिन में सहरसा हॉस्पिटल सदर अस्पताल पहुंच जाएंगे। साथ ही दोस्तों अगर आप ANM के लिए इंटरव्यू देना चाहते हैं, ANM के लिए नियुक्तियां लेनी चाहते हैं तो फिर अट्ठाईस पाँच को ग्यारह बजे दिन में आप सहरसा सदर अस्पताल में आप पहुंच जाएंगे और आसानी से इंटरव्यू देंगे। अब इंटरव्यू में जाने के लिए डॉक्यूमेंट कौन सा चाहिए? डॉक्यूमेंट आपके जितने पा आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट होगा, जैसे मैट्रिक का डॉक्यूमेंट होगा, फिर इंटर का डॉक्यूमेंट होगा, फिर आप ANM किए हैं तो ANM का डिग्री का डॉक्यूमेंट होगा, इसके बाद ही बीएससी नर्सिंग का लिए अप्लीकेबल है तो बीएससी नर्सिंग का, यानी कि आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है उसका फ़ोटो कॉपी करा करके और अपना दो पीस फ़ोटो लेकर के निर्धारित डेट में आप लोग सहरसा अस्पताल पहुंच जाइए और अपना इंटरव्यू दीजिए। तो दोस्तों इसके अलावा और भी बहुत सारे जॉब से रिलेटेड हम जानकारी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, वहां पर बहुत सारे हम लिंक दे दिए हैं, वीडियो भी बनाए हैं, वेबसाइट का लिंक भी है, वहां पर जाइए और आप लोग वहां से डाउनलोड करके अपना नोटिस पढ़ के अपना वैकेंसी का फॉर्म अप्लाई करें। साथ ही दोस्तों एक चीज़ और हम आपको बता दूं, अभी मधुबनी जिला में इंटरव्यू स्टार्ट हो गया आज की डेट से। जो कैंडिडेट मधुबनी जिला में Data Entryoperator या फिर आप ANM या फिर आप GNM के लिए आप इंटरव्यू देना चाहते हैं, नौकरी पाना चाहते हैं तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। इसके लिए भी हम ANM GNM का लिंक करके नीचे में देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर उस वीडियो को देख करके आप ज़रूर वहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए जाइएगा। दूसरी बात और, बक्सर जिला में भी आपको Data Entryoperator के लिए वहाँ पर इंटरव्यू स्टार्ट हो गया है। कल के डेट से छब्बीस और सत्ताईस तारीख को इंटरव्यू होगा। Data Entryoperator फिर से बता देता हूँ, जो इंटर पास आए के लिए आप वहाँ पर जा सकते हैं। तो सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से आपको क्लियर हो गया होगा। इसी तरह के सारे वीडियो में आपको लिए आप तुरंत लाते रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में कुछ नए नोटिसों के साथ। तब तक देखते रहे फास्ट information. Thank you.